Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा इस चैनल पे आप सिक्स, सेवन और एट्थ के मैथमेटिक्स को बहुत डिटेल से देखते हो और उसी कड़ी में आज जो है वो rational number जो चैप्टर 1 है, किस क्लास का, तो एट्थ क्लास का, इसको हम लोग शुरू करने वाले हैं। बेटा rational numbers ये तुम्हारे क्लास का सबसे पहला चैप्टर है और बहुत ही बेसिक चैप्टर है। जब तक तुम्हें rational number पता नहीं होगा तो आगे आने वाले बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो इससे रिलेटेड हैं, तो तुम्हें जब तक rational number नहीं आएगा then उस चैप्टर को बहुत अच्छे से नहीं कर पाओगे, तो इसको करना बहुत ज़रूरी है। तो आज जो हम लोग देखने वाले हैं ना वो Introduction देखने वाले हैं बेसिकली, और वो भी किसका, तो Exercise 1.1 का। Exercise 1.1 को बनाने के लिए हमें कौन-कौन से नॉलेज होनी चाहिए वो सारे के सारे इस वाले लेक्चर में कवर किए जाएंगे। और ये पार्ट 1 है, हो सकता है कि एक दो और पार्ट आएगा तब जाकर के आप Exercise 1.1 को कंप्लीट बना पाएंगे। देखो हमसे पढ़ने का क्या तरीका है कि जो भी मैं चीज़ यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, आज तुम्हारा फर्स्ट डे है इसीलिए मैं बता देता हूँ कि जो भी मैं यहाँ पे बता रहा हूँ इसका तुम थ्योरी ज़रूर, अ, नोट कर लेना, ठीक है। That means कि आप नोट्स बनाना, ठीक है। और ये जो आप नोट्स बनाओगे ना तो वो नोट्स तुम्हें बहुत हेल्पफुल होगा। जब भी तुम रिवाइज करोगे then बस नोट्स को फटाफट देख लोगे, तुम्हारा काम बन जाएगा। उतना ज़्यादा फिर से लेक्चर, इतने लंबे लंबे लेक्चर्स को देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बेटा फर्स्ट लेक्चर है जिसको आज हम लोग शुरू करने वाले हैं। तो हम क्या करते हैं कि बेसिक से शुरू करते हैं। हम ये समझते हैं कि आपको कुछ नहीं आता, वैसे आता बहुत है, आप क्लास सेवन्थ में जब पढ़े हैं और क्लास एट्थ में आए हैं तो आता तो बहुत है, फिर भी हम ये मान के चलते हैं कि हमें शुरुआत बेसिक से करनी चाहिए, तो हम बेसिक से यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहले देखो बेटा, ये वाले चैप्टर को पढ़ने के लिए आपको Natural Number का नॉलेज होना चाहिए कि what is natural number, आपको Natural Number पता होना चाहिए। अच्छा, Natural Number को मैं तुम्हें बताऊं कि Natural Number को कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। और ये कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। और ये होते कौन से, कौन से नंबर्स हैं, तो जितने भी काउंटिंग के नंबर्स हैं ना, ऑल काउंटिंग नंबर्स, जितने भी काउंटिंग के नंबर्स हैं वे सभी के सभी आपके Natural Number हो जाएंगे, ऑल काउंटिंग नंबर्स। बस इतना सा मैंने लिख दिया तुम्हारे हिंट्स के लिए कि सभी के सभी काउंटिंग के नंबर्स आपके क्या हो जाएंगे, Natural Number हो जाएंगे। थोड़ा सा हम क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा मोटा है, इसको थोड़ा सा हम, चलो हमने उसके थिकनेस को कम कर लिया। ऑल काउंटिंग नंबर्स जो हैं वो आपके Natural Number होंगे। अच्छा चलो, काउंटिंग के नंबर्स कौन-कौन से हैं, तो 1 2 3 4 5, ठीक है, ये सभी के सभी काउंटिंग के नंबर्स हैं। और ये सबसे बड़ा काउंटिंग का नंबर्स जो है वो आप बता नहीं सकते बेटा, आप चाहे जितना भी बताओ। सपोज that कि तुमने बता दिया, अ, 500, तो मैं कह दूंगा 501। आप जो भी बताओगे ना उससे एक बड़ा तो जरूर हो सकता है। It means ये पता चला कि काउंटिंग नंबर की शुरुआत 1 से तो जरूर होगी, बट जाएगी कहाँ तक वो मुझे पता नहीं है। तो बेटा इसको हम लोग कहते हैं इनफाइनाइट या इन्फिनिटी, ठीक है, ये साइन है इन्फिनिटी का।
ठीक है, तो इन्फिनिटी तक जाएगा। जैसे कि आप 8 लिखते हो ना ऐसे कर करके, तो आपको ऐसे कर कर करके बना देना है, ये साइन हो गया आपके इन्फिनिटी का, ठीक है। तो आप इन्फिनिटी तक कहोगे तो इस पूरे Natural Number, ये जो फैमिली बनी ना, ये पूरे के पूरी फैमिली एक साथ इकट्ठे क्या कहलाएगी, तो Natural Number कहलाएगी। और Natural Number को बेटा कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं। इतना बात तो समझ में आ गया। अच्छा ठीक है, अब यहाँ से तुमसे क्वेश्चंस जो है ना किताबों में भी किया जाता है, एग्जाम्स में भी आते हैं और कोई पूछ भी लेता है कि स्मॉलेस्ट Natural Number कौन है। तो बस मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि स्मॉलेस्ट Natural Number बताना है कौन है, तो इसमें सबसे छोटा Natural Number, क्योंकि शुरुआत ही 1 से हो रही है तो स्मॉलेस्ट Natural Number 1 होगा। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि ग्रेटेस्ट, इसमें सबसे बड़ा वाला जो Natural Number है वो कौन है, तो तुम कहोगे बड़ा वाला तो सर हम बता ही नहीं सकते क्योंकि ये इनफाइनाइट तक जा रहा है, ठीक है। तो इनफाइनाइट तक जा रहा है तो हम यहाँ पे नहीं बता सकते, तो कैन नॉट बी से कह दो या कह दो कि इनफाइनाइट होगा या इन्फिनिटी होगा। अच्छा ठीक है, अब तुमसे एक और क्वेश्चन ये किया जा सकता है कि कितने सारे Natural Numbers होते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है जिसका कोई अंत ही नहीं है, तो इनफाइनाइटली मेनी Natural Numbers होंगे। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं बेटा बस इतना सा कि इनफाइनाइट Natural Numbers होते हैं। ये तीन बातों को तुम बहुत अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। इनफाइनाइट Natural Numbers होंगे, सबसे छोटा Natural Number 1, सबसे बड़ा इनफाइनाइट हम बता नहीं सकते, कैन नॉट बी से। अच्छा, ये इनफाइनाइट Natural Numbers होते हैं। ये तीन चीज आप Natural Number में ध्यान रखेंगे। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे। अब जो सेकंड टॉपिक हमें जानना और समझना है वो एग्जैक्टली तुम्हें ये जानना पड़ेगा कि होल नंबर होता क्या है। अब ये जो होल नंबर है ना, ठीक Natural Number जैसा ही बड़ा आसान है। देख बेटा, ये होल नंबर, Natural Number, ये सारी की सारी जो है ना वो बेसिक्स है, तुम 4 5 से ही पढ़ते हुए आ रहे हो। ये होल नंबर को कैपिटल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, सबसे पहले तो ये आपने जान लिया। अच्छा देखो, Natural Number की फैमिली तुम्हें पता है ना, Natural Number की जो फैमिली होती है वो 1 2 3 4 5, ठीक है, इस तरीके से इनफाइनाइट तक जाती है और इससे ये फैमिली कंप्लीट होती है, ठीक है। और अगर हम इसी फैमिली में एक और मेंबर को शामिल कर दें जिसका नाम 0 है, तो अब ये फैमिली बड़ी हो गई जिसमें एक मेंबर 0 और शामिल हो गया। तो अब ये जो बड़ी सी फैमिली है, इस पूरे फैमिली को हम लोग कहेंगे होल नंबर और इसको कैपिटल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट कर देंगे। इसका मतलब हमें ये पता चला कि अगर Natural Number में 0 को शामिल कर लिया जाए देन होल नंबर की फैमिली हो जाएगी। तो हम यहाँ पे डेफिनेशन ऐसे लिख सकते हैं कि natural number together with 0, ठीक है, natural number, natural number together with 0, ठीक है, टुगेदर विथ 0। बेटा 0 के साथ जो Natural Number होगा ना उसको हम लोग बोलेंगे होल नंबर बोलेंगे। एग्जैक्टली समझ में आ गया। अच्छा, अब जब तुम्हें ये चीज समझ में आ गया है तो अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस बनते हैं कि तुम्हें सबसे छोटा वाला स्मॉलेस्ट होल नंबर बताना है, ठीक है। तो स्मॉलेस्ट होल नंबर कहोगे, इसमें सबसे छोटा कौन सा है, तो जीरो है, तो यहाँ पे कहोगे स्मॉलेस्ट होल नंबर जीरो होगा। अच्छा, तुमसे ये कह दिया जाए कि इसमें ग्रेटेस्ट होल नंबर कौन है, सबसे बड़ा वाला होल नंबर कौन है, तो तुम कहोगे ऑब्वियस सी बात है कि इन्फिनिटी होगा, क्योंकि आप जितना भी नंबर बता लें उससे एक बड़ा तो हम बता ही सकते हैं, ठीक है, एक बड़ा, सौ बड़ा, जितने भी आपको बना बताने हैं वो बता सकते हो, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट भी बता दिए। अच्छा, यहाँ से ये भी पूछ लिया जाए कि how many whole numbers, whole numbers कितने होते हैं, काउंट नंबर्स में कितने होते हैं, तो तुम कहोगे कि इनफाइनाइट होल नंबर्स होते हैं, इसका कोई अंत ही नहीं है, तो इनफाइनाइट होल नंबर्स यहाँ पे मैं लिख दिया, ठीक है। ये सब का सब आप नोट्स में लिख लोगे बेटा, जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ ना वैसे वैसे लिख लेना, एग्जैक्टली ऐसे कर कर करके हेडिंग दे कर करके नीचे आपको लाइन दे देना है, ये एरो दे कर कर इन चीज़ों को लिख लेना, ठीक है, इसके सामने एरो देना है, मतलब कि एकदम से अच्छे ढंग से पढ़ना है। जब पढ़ ही रहे हैं तो पूरा का पूरा नॉलेज लेंगे, मुझे कोई जल्दबाजी नहीं है, मुझे कोई हड़बड़ाहट नहीं है कि बहुत जल्दी पढ़ करके बहुत कुछ करना है। कहने का मतलब है कि जब तक टाइम नहीं दोगे तब तक बहुत चीज़ों को सीख नहीं पाओगे, फिर ऊपर ही ऊपर तुमको पढ़ करके निकलना पड़ेगा। तो whole number and natural number समझ लिए। अब देखो whole number and natural number में ए, कुछ बातों को रिलेट करते हैं। जैसे कि होल नंबर में तुम देख रहे हो, हम इधर से क्या करते हैं ना कि एक मिनट देखो, हम ये होल नंबर को ये कॉपी कर लेते हैं बेटा, इसको हमने क्या किया ना कि कॉपी कर लिया, एग्जैक्टली हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी कहाँ से होगा, कॉपी, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और एंड then यहाँ पे पेस्ट भी कर लेते हैं। चलो ये लो, ये हो गए बेटा आपके होल नंबर, ठीक है। अब Natural number को भी लेकर के आ जाते हैं। Natural number, हाँ एग्जैक्टली यहाँ है। तो सबसे पहले तो मुझे सेलेक्ट करना पड़ेगा Natural number. चलो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और ये जो सिलेक्ट करते हैं ऐसे कर करके सेलेक्ट कर लेते हैं, उसको छोड़ कर करके नीचे इन्फिनिटी को दिया हुआ। चलो हमने इसको सेलेक्ट कर लिया और कॉपी कर लिया। अब हम चलते हैं वहाँ पे, लो भैया यहाँ पे हमने इसको डाल दिया Natural number. अब देखना बेटा, natural number and whole number में केवल और केवल फर्क क्या है, बस तुमको यहाँ पे बताना है कि दोनों में क्या फर्क है। तो देखोगे Natural number की कहानी वन से शुरू होती है और ये इन्फिनिटी तक जाती है। तो भैया होल नंबर भी तो वन से शुरू होती है और इन्फिनिटी तक जाती है। इसका मतलब ये कह सकते हो कि Natural number के जितने भी मेंबर्स हैं वे सभी के सभी मेंबर्स होल नंबर में भी पाए जाते हैं। यानी देखो वन से लेके इन्फिनिटी, वन से लेके इन्फिनिटी, हाँ बस होल नंबर में एक जीरो एक्स्ट्रा आ जाता है। इसका मतलब ये होल नंबर एक ऐसा ग्रुप है जिसमें पूरा का पूरा Natural number फिट हो गया है, इसी के अंदर आ गया है। तो हम ये कह सकते हैं कि all natural numbers are whole numbers. देखो ना ये सब Natural numbers है ना और ये सब होल नंबर भी हैं। तो एग्जैक्टली इन बातों का ही आपको ध्यान रखना था। और यहाँ पे हम अब एक कॉन्सेप्ट लिखने वाले हैं कि all natural numbers are whole numbers, तो तुम्हें दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये आपको ट्रू फॉल्स में पूछ देता है All natural numbers, all natural numbers are whole numbers, ठीक है, whole numbers. बेटा एन ओ कहने का मतलब नंबर्स हो गया शॉर्टकट में। ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा? बेटा ट्रू होगा, क्योंकि सभी के सभी नेचुरल नंबर whole numbers में आ जाएंगे, ठीक है। वीडियो पॉज कर करके लिख लो, मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूँ। चलो देखो, अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद all natural numbers are whole numbers, ये तो सही है, लेकिन किसी ने ऐसी बात कह डाली कि all whole numbers are natural numbers, then तुम क्या कहोगे? All whole numbers, all whole numbers are natural numbers, जितने भी whole numbers हैं वे सभी के सभी natural numbers होंगे। Then तुम क्या कहोगे? तुम्हें कहना होगा कि फॉल्स होगा। क्यों? ये सभी के सभी whole numbers तो नेचुरल नंबर जरूर हो जाएंगे, बट ये जीरो नेचुरल नंबर नहीं होगा सर, तो जीरो के वजह से ये बात हमारा फॉल्स हो गया। ये बात क्लियर हुआ कि नहीं बेटा? क्लियर हो रहा है ना? हाँ एग्जैक्टली। तो यहाँ पे तुमको कहना पड़ेगा कि सभी के सभी whole numbers तो नहीं हो सकते, but natural number, but natural जितने भी हैं वो सभी के सभी whole numbers भी हैं, ठीक है। तो हम इसको क्लियर कर देते हैं बेटा। अब आपको क्या करना है ना कि बस इतनी सी बातों को आपको नोट्स में जरूर लिख लेना है कि all whole natural numbers are whole number but all whole numbers are natural numbers, ये फॉल्स हो जाएगा और ये बात ट्रू हो जाएगी। आपके ट्रू एंड फॉल्स में ऐसे क्वेश्चंस दिए हुए होते हैं, ठीक है। तो whole numbers and natural numbers clear हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, और उस टॉपिक का नाम है बेटा integers समझ लेते हैं, ठीक है। ये integers बहुत तगड़ा चीज है। Integers को बेटा कैपिटल I और कैपिटल Z दोनों से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब ये integers क्या होता है? तो होल नंबर तुम्हें पता है ना, whole number क्या होता है? अच्छा छोड़ो होल नंबर छोड़ो, पहले नेचुरल नंबर ले लेते हैं। नेचुरल नंबर तुम्हें पता है वन टू थ्री फोर और ऐसे करते हुए हम कहाँ तक जाएंगे सर? इन्फिनिटी तक जाएंगे। अच्छा अगर हम इसमें जीरो शामिल कर लें तो ये पूरा का पूरा अब क्या बन जाएगा? होल नंबर बन जाएगा, ठीक है। होल नंबर के फैमिली में अगर हम निगेटिव काउंटिंग नंबर को इंक्लूड कर लें, जैसे कि minus one, minus two, minus three, ठीक है, और इसी तरीके से करते हुए हम कहाँ तक जाएंगे तो हम एग्जैक्टली माइनस इन्फिनिटी तक जा रहे हैं बेटा, ठीक है। तो माइनस इन्फिनिटी तक गए तो होल नंबर के फैमिली में अगर निगेटिव काउंटिंग नंबर्स को भी शामिल कर लिया जाए तो then ये जो पूरी फैमिली बनेगी, पूरी ग्रुप बनेगी, ये सभी के सभी कहलाएंगे integers, और integers को कैपिटल I से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर हुआ? यानी तुम्हें यह ध्यान में रखना है कि पॉजिटिव वाले भी integers होंगे, यहाँ पे निगेटिव वाले भी integers होंगे एंड जीरो भी इंटीजर होगा। क्लियर हो रहा है? तो पॉजिटिव, निगेटिव एंड जीरो ये सभी के सभी integers होंगे। तो इसका डेफिनेशन कैसे कहा जा सकता है? Then तुम ये कह सकते हो कि होल नंबर के फैमिली में निगेटिव काउंटिंग नंबर्स को इंक्लूड कर लिया जाए तो whole number together with whole numbers, whole numbers together with टुगेदर विथ क्या, तो negative of counting numbers, negative of counting numbers, ठीक है। तो काउंटिंग नंबर्स के जो निगेटिव हो जाएंगे ना, उसको भी अगर शामिल कर लिया जाए देन ये क्या बन जाएगा, तो ये integers बन जाएगा। फिर वैसे ही सवाल कि इसमें सबसे छोटा इंटीजर बताओ, सबसे बड़ा इंटीजर बताओ, तो स्मॉलेस्ट के लिए तुम क्या दिमाग लगा रहे हो, क्या दिमाग लगा रहे हो बेटा? तो स्मॉलेस्ट इंटीजर के लिए तुम कह सकते हो कि सर इसमें तो बता ही नहीं सकते हैं क्योंकि माइनस में जो जितना ज़्यादा निगेटिव होगा उतना ही छोटा होता हुआ चला जाएगा, तो ये माइनस इन्फिनिटी जा रहा है, तो देन हम ये कह सकते हैं कि माइनस इन्फिनिटी ये इसका स्मॉलेस्ट हो जाएगा। अच्छा, अगर तुमसे ये पूछा जाए बेटा कि ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर भी बहुत आसान है, जैसे कि ये प्लस में इन्फिनिटी तुम कह दोगे या फिर कह सकते बता ही नहीं सकते इतना बड़ा होगा। अच्छा ठीक है, यहाँ से तुम्हें पूछा जाए कि हाउ मेनी integers, तो इनफाइनाइट integers होंगे बेटा, इनफाइनाइटली मेनी इंटीजर, integers होंगे, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं इनफाइनाइट integers, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं? हाँ चलो सब क्लियर हो रहा है, वेरी गुड। अब यहाँ पे इनफाइनाइट integers होंगे तो इन चीजों को हमने लिख लिया, बस वैसे ही सवाल था, वैसे ही क्वेश्चन था। अब यहाँ पे integers के टाइप्स को हमें देखना है, तो हम क्या करते हैं ना कि यहाँ पे इन सारे integers को यहाँ से कॉपी करते हैं और इसके टाइप्स को ही यहीं से समझ लेते हैं। बहुत इजी है, इजी वे में समझना है। हम यहाँ पे नेक्स्ट पेज ले लिए, चलो यहाँ पे अब हमने ये सारे के सारे integers को यहाँ पे ले लिया। अब देखना यहाँ पे सबसे पहले हम हेडिंग दे देते हैं टाइप्स ऑफ इंटीजर, तो जाकर के तुम्हें क्लियर रहेगा, तुम भी अपने नोटबुक में हेडिंग दे लेना types of integer, types of integers, ठीक है। अब देखो ये integers कितने तरह के होते हैं, तो integers बहुत आसान है, यहाँ पे तुम एक बार में समझ सकते हो और वो भी ऐसे समझ सकते हो। जैसे देखो ये आप देख लो, तो यहाँ से लेकर करके और यहाँ तक जो बात है ना ये बेटा, ये पॉजिटिव integers हैं, यानी कि प्लस में है, तो हम कहेंगे कि एक पॉजिटिव integers हो सकता है। अच्छा, यहाँ से लेकर करके और अगर हम बात कर लें यहाँ तक की, तो ये बेटा आपके निगेटिव integers हैं। अच्छा, एक और इंटीजर है, ये ना ही निगेटिव है और ना ही पॉजिटिव है, तो हम यहाँ पर लिख भी देते हैं और तुम भी लिख लेना कि नीदर पॉजिटिव और नॉर निगेटिव, ये ना ही पॉजिटिव है और ना ही ये निगेटिव है, तो ये फिर क्या है, तो ये आपका बेटा ना निगेटिव है ना पॉजिटिव है, तो ये कह लो कि बस ऐसे ही चार्जलेस कह लो। तो अब यहाँ पे ये जो जीरो हो गया ना, ना पॉजिटिव है ना निगेटिव है, तो हम यहाँ तीन तरह के कह सकते हैं, एक पॉजिटिव होगा, एक निगेटिव होगा और एक जीरो होगा। तो यहाँ पे हम उसको कैटेगराइज कर देते हैं और कैटेगराइज इस तरीके से कर देते हैं बेटा कि एक तो आपके पॉजिटिव integers होंगे, ठीक है, एक पॉजिटिव integers होंगे, बहुत बढ़िया, ठीक है, और सर एक तो जीरो हो जाएगा और जो तीसरा है वो एक्चुअली निगेटिव integers होगा, ठीक है। तो ये तीन तरह के बेटा आपके integers हो गए, तो इन चीजों को भी आप नोट डाउन कर लेना, एक पॉजिटिव, निगेटिव और एक जीरो। अच्छा, इतना बात क्लियर है? अगर क्लियर है तो हम यहाँ पे तुमसे एक दो चीज और करना चाहेंगे और यहीं पे बता देना चाहेंगे, क्योंकि बाद में कभी-कभी उसकी नीड पड़ने लगती है तो फिर उस समय बताना पड़ता है, उससे बेटर है कि तुम यहीं पे जान लो, एक एक चीजों को जानो, छोटी-छोटी चीजों को जानो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, हम तुमसे ये कहने वाले हैं बेटा कि पॉजिटिव integers बताओ, तो पॉजिटिव integers तुम बड़े आसानी से बता दोगे पॉजिटिव integers कौन-कौन से होंगे। तो पॉजिटिव integers में कहोगे सर वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, और ऐसे करते करते न जाने कहाँ तक होगा, हम इनफाइनाइट कह देते हैं। अच्छा, मैंने तुमसे कह दिया बेटा कि निगेटिव integers बताओ कि निगेटिव integers क्या होगा, तो निगेटिव integers में कहोगे कि सर माइनस वन लेंगे, माइनस टू होगा, माइनस थ्री होगा, माइनस फोर होगा, और इसी तरीके से करते करते हम लोग माइनस इन्फिनिटी तक पहुंच जाएंगे। अच्छा, अब एक ये नई चीज है, इसको समझना, non negative integer. Non negative integer बहुत बार यूज होता है। नॉन निगेटिव इंटीजर जब आपको इसका नीड पड़ेगा और आपको आता रहेगा तो बहुत गुड फीलिंग होगा, ठीक है। तो उस समय तुम गुड फील करोगे अगर जान रहे होगे तब, नहीं तो तुम्हें बहुत दिक्कतें आएंगी नॉन निगेटिव integers में। अच्छा देखो, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा होगा कि नॉन निगेटिव है यानी जो निगेटिव नहीं हो, नॉन क्या कहते हैं कि निगेटिव नहीं होना चाहिए। तो तुम तो कह दोगे सर वन टू थ्री फोर से लेकर करके हम इनफाइनाइट तक चले जाएंगे और ये हो जाएगा हमारा नॉन निगेटिव। तो बेटा तो हम उसको पॉजिटिव भी तो कह देते, तो फिर नॉन निगेटिव कहने की क्या जरूरत थी इतना लंबा चौड़ा बोलने की, नॉन निगेटिव integers. लो भैया, नॉन निगेटिव integers की बातों को समझ लो। जैसे कि वन टू थ्री फोर ये जो है ना आपका पॉजिटिव integers है, यानी निगेटिव नहीं होना चाहिए, तो निगेटिव तो जीरो भी नहीं होता है, तो इसमें जीरो भी शामिल हो जाएगा। बेटा मैंने बताया ना, यहाँ, यहाँ मैंने बताया, अ, कि जो जीरो होता है वो निगेटिव नहीं होता, ठीक है। तो जीरो ना, यहीं पे तो मैंने बताया कि जीरो ना ही निगेटिव होता और ना ही पॉजिटिव होता, तो हम इसमें जीरो को भी शामिल करेंगे क्योंकि जीरो भी निगेटिव नहीं होता। तो नॉन निगेटिव की चर्चा जब भी होगी देन तुम शुरुआत जीरो से one two three four five infinite तक करोगे, ठीक है। अच्छा, यहीं पे बस दूसरा क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि अब हमें यहाँ पे नॉन पॉजिटिव integers चाहिए, तो नॉन पॉजिटिव integers अब तो तुम सोच लोगे, अब तो तुम्हारे दिमागों में भी बात चल रहा होगा बेटा, ठीक है। तो अगर तुम्हें समझ में आ रहा है हमारी बातें देन आप मुझे कमेंट करके बताएं आई अंडरस्टैंड। आप फटाफट से टाइप कर कर करके हमें लिखा आई अंडरस्टैंड सर, ठीक है, मैं समझ चुका हूँ। अब यहाँ पे देखो कि नॉन पॉजिटिव integers में हम क्या कहते हैं कि जो पॉजिटिव नहीं हो, तो पॉजिटिव नहीं है तो बेटा minus one, minus two, minus three, ठीक है, और एग्जैक्टली अब तुम्हें यहाँ पे इन्फिनिटी तक जाना होगा, बट पॉजिटिव तो जीरो भी नहीं होते हैं, तो यहाँ पे हमें जीरो भी लिखना पड़ेगा। तो एग्जैक्टली ये जीरो भी इसमें शामिल हो गया। तो नॉन पॉजिटिव integers जीरो से भी शुरू करोगे और नॉन निगेटिव को भी जीरो से शुरू करोगे, तो बस फर्क इतना ही है और इतना ही तुम्हें जानना है। चलो ठीक है, और हम थोड़ा सा और एनालिसिस कर लेते हैं, जब पढ़ रहे हैं तो थोड़े अच्छे से पढ़ लेते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं कि एक बार फिर से इसको ले लेते हैं और इसमें थोड़ा सा कैटेगराइज करते हैं कुछ चीज़ों को। जैसे समझो हम यहाँ पे अगर बात करें कि यहाँ देखना, यहाँ पे ध्यान देना बेटा, ठीक है, यहाँ पे तुम्हें ये ध्यान देने की जरूरत है कि अगर, एक मिनट, हाँ, अगर मैं तुमसे ये बात करूं, वो कौन सी बात है, तो यहाँ पे देख लो वन से लेकर कर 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 और ये इन्फिनिटी तक की बात करूं तो ये कैसे है, Natural Numbers हैं, whole numbers हैं, क्या है? तो तुम कहोगे सर वन से तो शुरुआत होता है नेचुरल नंबर, तो ये नेचुरल नंबर हो जाएगा। अच्छा ठीक है, अगर मैं तुमसे जीरो से लेकर करके इनफाइनाइट तक के ग्रुप की बात करूं, देन तुम क्या कहोगे, तुम कहोगे सर ये तो होल नंबर होगा पक्का। अच्छा ठीक है, अगर मैं इन्फिनिटी से लेकर के यानी कि माइनस इन्फिनिटी से लेकर कर करके और प्लस इन्फिनिटी तक की बात करूं, देन तुम क्या कहोगे, देन तो सर वो तो integers होगा। यस वेरी गुड। तो तुम्हें ये बात तो क्लियर हो गया कि integers के अंदर में नेचुरल नंबर होता है और नेचुरल नंबर भी और होल नंबर भी दोनों होता है, ठीक है। तो integers के अंदर में होल नंबर होगा, होल नंबर के भी अंदर में नेचुरल नंबर आ जाएगा। तो ये बात तुम्हें क्लियर हो रहा है। तो हम यहाँ पर एक बात ऐसा कर सकते हैं कि देखो, जैसे कि हमने यहाँ पे बेटा एक सर्कल ले लिया और इस सर्कल को हमने कह दिया कि ये नेचुरल नंबर है, तो ये नेचुरल नंबर एक्चुअली हमारे होल नंबर के अंदर ही रहा होगा, तो यहाँ पे हम होल नंबर कह सकते हैं। अच्छा, एक और सर्कल हम ले सकते हैं और इस सर्कल को लेकर के कह सकते हैं कि सर ये होल नंबर भी integers के अंदर आएंगे। तो ये वाला तुम्हें वेन डायग्राम समझ में आया कि integers के अंदर होल नंबर, होल नंबर के अंदर नेचुरल नंबर। अच्छा, इसको समझने से तुम्हें क्या बेनिफिट है ये समझ लेना कि जितने भी यहाँ पे नेचुरल नंबर हैं वो सभी के सभी क्या है, होल नंबर के अंदर आ रहे हैं। देन हम ये कह सकते हैं कि नेचुरल नंबर्स जो हैं वो whole numbers हो जाएंगे। All natural numbers are whole numbers. Then यहाँ से तुम ये कह लो कि अच्छा ये बात तो मैंने पीछे भी क्लियर किया हुआ है कि all natural number whole numbers हो जाएगा। अच्छा, ऑल whole numbers नेचुरल होगा या नहीं? एग्जैक्टली होगा, क्योंकि integer, sorry, all whole numbers integers होगा या नहीं? एग्जैक्टली इंटीजर होगा, क्योंकि इंटीजर के अंदर में ही होल नंबर है। तो तुम यहां से ये कह सकते हो कि all whole numbers are integers. देखो ना, ये सभी के सभी होल नंबर integers के अंदर ही है ना, तो हम कह सकते हैं कि all whole numbers, all whole numbers are are integers. ठीक है, बहुत बढ़िया, सभी के सभी होल नंबर क्या है बेटा, integers हैं, ये बात बिल्कुल ट्रू है। अच्छा, लेकिन अगर ठीक इसका उल्टा कह दिया जाए कि all integers are whole number, all integers are whole number, then तुम क्या कहोगे? ठीक है, तो तुम कहोगे ये बात तो सर बिल्कुल फॉल्स हो जाएगा। इसलिए फॉल्स होगा क्योंकि निगेटिव वाले जो integers हैं वो तो होल नंबर बिल्कुल नहीं होगा, इसीलिए ऑल integers होल नंबर कभी नहीं हो सकता है। ये बात क्लियर हो रहा है? अच्छा चलो, हम ये कह सकते हैं कि all natural numbers are integers. Sir जब होल नंबर integers हो गया देन नेचुरल नंबर क्यों नहीं होगा? क्योंकि होल नंबर के अंदर में ही तो नेचुरल नंबर होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे कि मान लेते हैं कि तुम्हारे फैमिली में तुम्हारे फैमिली में तुम्हारे पापा जो हैं वो किसी और से नाराज हैं, ठीक है, तो देन तुम उनके बेटे हो या बेटी हो, ठीक है, तो आप भी उनसे नाराज हो। अगर तुम्हारे पापा ही मान गए देन तुम भी ऑब्वियस सी बात है कि मान जाओगे। बस बात वही है कि यहाँ पे जो है ना आपको बिल्कुल वैसे ही सोचना है कि अगर होल नंबर ही integers हो गया देन नेचुरल नंबर क्यों नहीं होगा? नेचुरल नंबर तो बिल्कुल होल नंबर के अंदर आता है, जैसे कि आप जो है वो आप अपने पेरेंट्स के अंदर आते हो, वैसे ही यहाँ भी बात है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि all natural numbers, all natural numbers are whole numbers, ठीक है, सॉरी ये तो कह ही सकते हैं, ये तो हमने पीछे ही देख लिया, integers की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं all all natural numbers are integers, ठीक है। चलो यहाँ पे integers, ये भी बात बेटा ट्रू हो गया, ठीक है। लेकिन हम कह दें कि all integers are natural number, then वो फॉल्स हो जाएगा। तो ये सब छोटी-छोटी बातें हैं जो तुम्हें ध्यान में रखना पड़ता है, तो इन सारी चीजों को तुम ध्यान में रखोगे, ठीक है। अच्छा, एक और टॉपिक हम लोग पढ़ लेते हैं यहाँ पे, जिसका नाम है बेटा फ्रैक्शन, क्योंकि रेशनल नंबर को जानने से पहले फ्रैक्शन का थोड़ा बहुत ज्ञान होना बहुत जरूरी है। अब देखो ये फ्रैक्शन क्या होता है, तो फ्रैक्शन जो है ना, कोई भी न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर, जैसे कि आपने कहीं पे p बाई क्यू लिख दिया, यानी आपने क्या लिखा बेटा कि न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर लिखा, न्यूमरेटर आप बाय डिनोमिनेटर लिखा। कहीं पर भी तुम न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर देखोगे ना तो उसको फ्रैक्शन कह सकते हो। कब कह सकते हो? जब P एंड Q, देखो बेटा यहाँ पे P and Q are natural number, ये P एंड Q के जगह पे कोई नेचुरल नंबर लिखा हुआ होगा, जैसे कि P के जगह पे 5 लिखा हो, Q के जगह पे 3 लिखा हो, P के जगह पे 5 और Q के जगह पे 3 लिखा हो, देन ये फ्रैक्शन है। अच्छा, एक और बात यहाँ पे हम शामिल करना चाहेंगे कि Q doesn't is equals to 0, Q zero के बराबर नहीं हो सकता, यानी कि डिनोमिनेटर जीरो के बराबर नहीं हो सकता। अगर ये डिनोमिनेटर जीरो के बराबर हो जाएगा देन वो नंबर डिफाइन नहीं करेगा। सपोज दैट आपने फाइव बाई जीरो कर लिया, ये कोई नंबर नहीं होता, जीरो से हम लोग डिफाइन कभी भी नहीं दे सकते, इसीलिए हम लोग डिनोमिनेटर में जीरो नहीं रखेंगे। तो ये सब हमारे क्या है बेटा, तो एग्जाम्पल है, फाइव बाई थ्री हो गए, सेवन बाई नाइन हो गए। देखो ना न्यूमरेटर बाई डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है सेवन और नाइन दोनों के दोनों हमारे नेचुरल नंबर्स हैं। अगर किसी ने ऐसे कह दिया कि माइनस थ्री बाई फोर कर दिया बेटा, ये फ्रैक्शन है या नहीं है? तो ये फ्रैक्शन बेटा बिल्कुल भी नहीं होगा। फ्रैक्शन इसलिए नहीं होगा, देन आप कहोगे ये तो Natural Number है, बट ये Natural Number नहीं है सर, ये तो आपका इंटीजर है, इसीलिए निगेटिव वाला कभी भी फ्रैक्शन नहीं होता, आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये आपका फ्रैक्शन नहीं होगा, बट ये आपका फ्रैक्शन है, ये आपका फ्रैक्शन है। अच्छा देख बेटा, अब इसका डेफिनेशन कैसे लिख सकते हो, तो the number in the form of the number the number in the form of in the form of p by q, वैसे नंबर जो p by q के फॉर्म में हो, and the number of the form of p by q where, यहां पे तुम्हें लिखना पड़ेगा डिटेल में कि where p and q are integers, p and q are integers, p और q को इंटीजर, इंटीजर नहीं होना पड़ेगा बेटा, यहाँ पे p और q को जो है ना वो एग्जैक्टली Natural Number होना पड़ेगा। P and Q are natural number, natural number and Q doesn't is equals to zero, तो उसको हम बोलेंगे are called fraction, are called fraction. बेटा उसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं, तो उसको हम लोग बोलेंगे फ्रैक्शन, ठीक है। थोड़ा सा हम क्या करते हैं ना कि इसको नीचे डाउन कर देते हैं ताकि आपको जो है ना सारी बातें अच्छे से क्लियर रहें। चलो ठीक है, अब हम ये, ये हमने क्या कर लिया ना बेटा कि एग्जाम्पल के तौर पे ले लिया, तो एग्जैक्टली तुम्हें बात अब क्लियर हो चुका है, समझ में आ गया है कि कैसे कैसे क्या करना है, कैसे कैसे क्या नहीं करना है। तो अब फ्रैक्शन आपने समझ लिया, फ्रैक्शन में कौन कौन से नंबर्स होंगे, कौन कौन से नंबर्स नहीं होंगे। अब आप इस लेवल पे आ गए हो कि rational number बहुत बेहतरीन ढंग से समझ सकते हो। तुम्हें हमारा ये पढ़ाना अगर सच में अच्छा लगता है देन हमारे इस चैनल को अगर नए हो देन सब्सक्राइब कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करो। तुम्हारा फ्रेंड्स भी इससे लेक्चर का बेनिफिट उठाएगा, देन उसे भी नॉलेज बहुत अच्छी होंगी। और आप इसी तरीके से बस नोट्स बनाते रहो एंड कंटिन्यू रहो, सारी की सारी चैप्टर्स बहुत डिटेल में पढ़ाई जाएंगे, इसलिए जल्दबाजी में मत रहना। बहुत जल्दबाजी में, जल्दबाजी का काम शैतान का होता है, पता है ना, और तुम तो शैतान हो नहीं जैसा कि मुझे लगता है बेटा, तुम हमारे बहुत प्यारे स्टूडेंट हो, ठीक है। तो ठीक है, आज की कहानी यहीं तक रखते हैं, बस फिर आपकी और मेरी मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में। ओके बाय, गुड नाइट।